अब राजीव आज हम सवाल क्योंकि शब्दों के नए नए जो बाट छोड़े जा रहे हैं उस पो तम लगाता डिसकुशन कर ही रहे हैं लेकिन इस वक्त अब फिर से सवाल इंडिया गडबंधन की तूट पर आ गया है प्रधानमंत्री के बयान के बाद अब क्या प्रधानमंत्री का जो इशारा था वो सीधे सीधे ममताब एनरजी के बाहर से समर्थन देने वाले बयान पर ही था और वाके में अब ये सवाल बहुत एहम हो गया है क्योंकि जो विपक्षी गडबंधन पिछले चार चर्णों में कम वोटिंग परसेंटेज के आ रही हैं उनके बयान के किस तरह के माइने हम निकाले क्योंकि यूटर्ण भी वो लेती नजर आई थी बाद में देखिए ये सब चुनाव जैसे जैसे आगे बढ़ता जाता है ये सब निताओं की इस तरीके से बातें आती रहती हैं यहां तक भारतिय जिनता पार्टी की बात है प्रधानमंत्री की बात है तो ये चार चरण होने के बाद प्रधानमंत्री उन समय की गडबंधन सरकारों को याद दिलाना चाहते हैं वो बात ये बताना चाहते हैं कि बहुत सारे लोग मिल करके जब सरकार बनाते हैं तो कैसे फिर तूट इस देश में कितने गड़बंदन तूटे हैं कितनी सरकारें गीरी हैं और दूसरी तरफ भारती जंता पार्टी ने पूर्ण बहुमत की सरका दी और उसमें देश में एक स्थिर्था का महूल आया तो वो यह कोशिश का बताने की कि यह तो आपस में लड़ते रहते हैं तो खटा-खट वो जानती चार जून के बाट अलग हो जाएंगे कि पुज़ा शुद्ध के सर्यास मन जोगी हुआ रे दिल जूमें देखो हर पल मनाओ केस्री तेवाहर विमन बोलो जुमा केस्री और कम से कम ग्रीम मंतरी और प्रदान मंतरी अपनी रेलियों में ये तो कहने लगे कि इनकी सरकार आएगी तो पांच साल में पांच प्राइम निस्टर होंगे इनकी सरकार आएगी तक कहने लगे जो की पहले कभी लड़ाई में नहीं माना करते थे तो ये मैंने आपको पिछले बार भी कहा था कि चुनाव शुरू होने के दो मेने पहले तक देश में एक तरफा चुनाव दिखाई दे रहा था लेकिन जैसे जैसे विपक्ष की जादातर जगों पर जादातर राजियों में सीटों का बटवारा करीब करीब अगर आप बंगाल को छोड़ देजु तो करीब करीब सारे जगों पर जहां विपक्ष लड़ना चाहता था वो एक मुश्ट एक इक एकते होकर के लड़ाए रहा था वो परिस्थितियां क्या हुई कैसे उत्पन हुई मुझे नहीं पता लेकिन जायदा तर सीटों पर आमने सामने की टक्कर है आप मैं उत्तर प्रदेश में हूँ मैं हरियाना में गया था जितने राजियों में गया था जितने राजियों में जा रहा हूं वहां मुझ प्रतिशत 14 आता मुझे लगता है कि वो उससे भी कम इन चुनाओं में हो जाएगा तो वो आमने सामने की जैसे जैसे टक्कर होती जा रही है वैसे वैसे चुनाओं बहुत रोचक और रोमांचक होता जा रहा है और इसी लिए इंडिया गडबंदन अप राहूल गांदी का ख खटा खट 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 वाला बयान अगर प्रधान मंतरी भी खटा खट कहने लगे है तो अब वो खटा खट और गैरेंटी और यह सब चीजों पर चुनाओं धीरे धीरे आ रहा है और जहां तक उत्तरपरदेश की एकताली सीटे है इन एकताली सीटों में विपक्ष और दर्शन किया है तो एक ताकत एक और दूसरी बात जैसे कि लग रहा था कि विपक्ष के पास कौन सी ताकत है और कौन सा मॉरेल बुस्टप के साथ ये दोजार चौबिस के चुनाओं में जाएंगे जब प्रधान मंतरी का 10 साल उनकी लोग प्रियता उनका संगठन इतनी ब हार जीत का अंतर कम होगा सीटे कम होंगी वो तो चार तारीक को पता चलेगा लेकिन चुनाओं का रोमांच और विपक्ष की ताकत लगाना पूरे जोर के साथ चुनाओं लड़ना देखिए कली मैं एक उमिद्वार से बात कर रहा था वो पहले के चुनाओं लड़े है होता है वो बड़ा इंजुआ करने लाइक होता है तो मैं जमीन पर हूं मैं आपको बताराओं खूब इंजुआ करने लाइक चुनाओं होगया है नतीज़ा जो हो आज यह आप देखिए अमेथी कर रात सोनिया गांधी रापरेली आ गईगे और आज वो आमेथी तो सायद बंदन का जो नेतित हो है वो अमीठी में और राय बरेली में राय बरेली में सोनिया गांदी भी होंगे तो पूरी ताकत कॉंग्रेस पार्टी ने अमीठी और राय बरेली में लगाई है अब हार जीत का फैसला तो चारतारीक होगा लेकिन एक चुनाव लड़ने का बहुत सा के बाद 2024 में अमीठी और राय बरेली में वो ताकत लगा रही है तो नतीजा चाहे जो हो दोनों तरफ से अभी आप देखिए अमीठी में आज गरी मंत्री अमिश्या आ रहे हैं मुख्य मंत्री आदित तिनात किसी एक लोग सभा सीट पर तीन बार लगातार गए तो मंता बनेर जी ने इस पूरी लड़ाई को आमने सामने में तब्दील कर दिया है तीसरा पक्ष कम्मिनिस्ट और कॉंग्रेस वह साफ है छीक है तो यहां पर जो है चुनाव अपने वाके बहुत इंप्रस्टिंग मोड पर इस वक्त चल रहा है तीन चरण अभी बाकी है